अब दोस्ते देखे हैं पिछली वीडियो देखे ह े टीं लिवर की हुंदा आया कितना हुंदा या की कामने दोसारे azzमा लगेगा जा किनने चेल तकतानो डाइट करना पायागी एदा कोई fix answer नहीं है लेकिन stage 1 fatty liver बड़े राम नल 6 मीन याच कवर कीता जा सकता stage 2 6 तो 12 मीन यादे विच कवर कीता जा सकता एक अच्छे healthy तरीके देना लेकिन सानू अदली करना की होएगा सानू समझना पहना है साधी body नू की चाहिदा है और तो आनू हो सकता कुछ भी चाहिदा होगे तानू कोल्डरिंग चाहिदी होगे तानू गज्रेला चाहिदा होगे तानू गलाव जामन चाहिदा होगे पर तो आड़ी body नू नहीं चाहिदा अगर तो आनू fatty liver दी प्रॉबलम है यह दा मतलब ओल्रेडी जाधा खाके तो उसे लिवर देपेच एक्स्ट्रा चर्वी जमा करके रखी होई है उस एक्स्ट्रा जमा किती होई चर्वी नू आपका कड़ना या उन्हों आपका यूज करना तो साधी body नू की चाहिदा हुश समझिए साधी body नू चाहिदा हाइ फाइबर साधी body नू काट फाइबर वाला खाना नहीं चाहिदा साधी body नू complex carbohydrates चाहिदे नहीं जिनने जो fiber ज़्यादा होंदा या शूगर काट होंदी है सानू simple carbohydrates नहीं चाहिदे टोटल गिंती दे हिसाब नाल भी अगर देखे जावे तो सानू carbohydrates बहुत नहीं चाहिदे अगर असी बहुत ज्यादा active lifestyle नहीं जीन दे तो सानू carbohydrates भी काट चाहिदे ज्यादा carbohydrate नहीं चाहिदे moderation दे बिच सही तरीके दा सही quality दा सही मात्राज प्रोटीन असी खाना या cut protein या cut quality बाला protein असी नहीं खाना असी ज्यादा तो ज्यादा antioxidant rich चीजां खानी याने fresh चीजां खानी याने असी processed food नहीं खाने anti-inflammatory जो चीजां साथी diet विच होनी या लाजमी ने inflammatory diet सानू नहीं चाहिए दी raw या cold pressed virgin oils असी prefer करने ने किसे भी तरीके दा refined तेल trans fats असी नहीं यूज़ करने ने इना healthy fats नो भी असी overcook नहीं करना इना नो बहुत ज्यादा तुड़का या fry नहीं करना ते एक अच्छा healthy calorie deficit असी maintain करना या calorie surplus विच नहीं जाना जरूरत तो ज्यादा calories असी नहीं खानिया तो इस सारा कुछ करन दे नाल नाल इस सारा कुछ करन वास्ते सानो की चीज करनी चाहिए थी है सब तो बदी आंसर पता की है exercise तो आटे शरीर दे विच जादा calories जा रही हैं सी हूना extra calories नू एक्स्ट्रा sugar नू एक्स्ट्रा fat नू तो आटी body ने convert करकरके fat दे विच लिवर दे विच जमा कर देता कई लोग की कहन दे ने fatty liver हो गया क्यों मख्ण खाना बंद कर देओ नहीं क्यों मख्ण खाना बंद कर देता अबर तुसी मिठे दा दबाले चाड़ी जनने मिठा तुसी बेहसा पकाई जनने है ओही मिठा जेडा आपा पिछे वीडियो चे देख्या के ओही मिठा fat convert हो हो के liver दे बिच जमा हो रहे है तो आपांगी करना खाना limited है तो जमा हो चुकी calories है जमा हो चुकी fat है उन्हों असी use करना हो दे लिए सब तो बदिया तरीका की है exercise हो दा सब तो सही answer है सो तुसी crossfit करो, gym करो, तुसी aerobics करो, curry workout करो, medicine ball ना लिया, flexibility workout करो, तुसी crunches करो, रसी टपो, cycling, cardio, किसे भी परकार दी exercise तुसी करो, तुसी हिलो, कुर्सी तो उठो, सोफे तो उठो, उठो के काम करो, काम करांगे ता साधी body calories burn करना चाहूगी ते असी एक healthy deficit maintain कीता हुए, आसी थोड़ी जी साधी सरीर दी जरूरत तो, 200-300 calories का तखा रहे हैं लेकिन आसी काम ज़्यादा कर दे पहे हैं उस condition चे ताड़ी body की करेगी तो आड़े सरीर दे अंद्रों calories लब के उना नू बर्न करोगी जो calories fatty liver दे रूप दे विच ताड़े liver जमा होई या होई होर इस तो अलाब आसी की कर सकते हैं, आसी aerobics zumba class join कर सकते हैं, आसी योगा कर सकते हैं, hardcore gym कर सकते हैं किसे भी परकार दी exercise साड़े ली सब तो best option है अगर सानो fatty liver दी problem है, चीक है जी, लेकिन अगर किसे reason करके, आसी exercise दे जोर नहीं दे सकते हैं, मालो किसे नो cervical दी problem है, किसे नो go day दी problem है, किसे नो back दी problem है, आसी exercise दे बहुत ज़्यादा जोर नहीं दे सकते, जिन नहीं कर सकते ह किसे भी बदलाव लेके आईए, किसे भी तरह दे refined तेल, वनस्पती, ट्रांस पैटा, जीरो कलेस्ट्रोल वाले नकली मखन ये अपनी diet वे चुकर दिये, खांड, गोड, शैद, शकर, जड़े refined sugars ने, इना नो अपनी diet वे चुकर दिये, ते alcohol, शिराब, बीर, इना चीज़ fries नहीं है, तड़या होया कला, fried chicken नहीं है, जो सी कर दे वेचे दाल सबजी नो भी तुड़का लाला के बना रहे हो भी तड़या होया है, तुड़के आली दाल सबजी जबी आपाँ परहेज करना है, जा तक ठीक नहीं हो जड़े, इस तो बाद जिनने भी परकार दे मिठे या, cold drinks है, पीन बालियां मिठियां चीजा होंगे, ते fruit बहुत healthy है, fruit juice पिया करो, fruit juice बहुत healthy, fruit juice healthy है, बड़े सारे vitamin, minerals थे enzyme ने, पर उदे बढ़ियां सारे calories थे sugar भी है, जिस व्यक्ति दा पहलना तो ही ज़्यादा calories लेंड करके, ज़्यादा surplus amount दे विच खान करके, liver fatty होया ओदे लेई juice नहीं चंगा, नॉर्मल बंदा juice पी साकता, पर जिदा वजन ज़्यादा आया, खून गाड़ा या, fatty liver हो juice ना पीवे, किसे भी परकारदी cold drink कसी नहीं पीनी, किसे भी परकारदा energy drink कसी नहीं लेगा, juice, cold drink इना चीज़ ज़्यादा प्रेज रखना, drink alcohol दा बिल या, artificial sugar body दे विच जान दिनाल, साथी body दा insulin system खराब हुंदा है, तो इस करके इन्हों आप आँवाइड करना, लास्ट विच आ गया कि कहो जी, diet साथी फिर होनी चाहिए, यह साथी diet होनी चाहिए, अनाज दे विच असी, सिर्फ ते सिर्फ हाई fiber वाले अनाज खाने ने, जिवें के millets, kodra, john, bajra, oats, brown rice, ज्यादा fiber वालियां चीज़ जेडे अनाज जिनना ज्यादा fiber हा, वो साथी उन डेली बहुत चंगी आने, लेकिन जिटे ट्यूबर्स ने, रूट्स ने, जिमें के अलू हो गया, जी मिकंद हो गया, इना नो थोड़ा कटा ये आपा, बांद करने लोड़नी, थोड़ा कटा ये इना नो आपा, फ्रूट्स देवेच आसी सिर्फ ते सिर्फ ज्यादा फाइबर वाला फ्रूट खाना है, काट फाइबर वाला फ्रूट जिमें के लीची, चीकू, अंगूर, ये चीज़ा आपा अवाइड करनी आया, ते सब तो जिरूरी, फैटी लिवर देवेच आसी ज्यादा फ्रूट खान देने, जादा फ्रूट खान देनाल भी तार इस रीवेच जादा शूगर जा रही है, चाहिए और नैच्रल शूगर ही के होना होगे, पर जादा शूगर ता जा रही है न, इसे चीज़नों सी कंट्रोल करना, दोद देवेच अगर देखो तो आड़ा वजन जादा नहीं है, पर फैटी लिवर आ, इद्दा भी होई दमागे, वजन जादा नहीं है, पर फैटी लिवर आ, तो सी फेर भी थोड़ा बहुत मलाई गळा दुद पीलो, बट मजॉरिटी लोग काली, आपां काट फैट वाला दुद ही पीमागी, क्योंकि काट फैट वाल अंडा देसी होना चाहिएदा, पोल्टरी अंडे दा यलो हिस्सा असी नहीं खामागे, सिर्फ ते सिर्फ देसी अंडे दा यलो हिस्सा खामागे, अगर सामनों देसी अंडे नहीं मिल दे, ते पोल्टरी अंडे ही अवेलेबला, फिर असी कला वाइट हिस्सा खामागे, अ बहुत सारे ऐसे वाइटमिन्स ने जिवें के कोलीन वाइटमिन ए जो साधे लिवर नो हेल्प कर देने तेकिन पोल्टरी वाड़ा जड़ा अंडाया ओधे यलो हिस्से चे विटामिन्स ए मिनरल्स बहुत कटने गुड क्वालिटी दे नहीं है गे ओमेगा सिक्स ज्यादा है होना ओमेगा सिक्स इन्फलैमेटरी होनदा है तो सिर्फ देसी मुर्गी दा अंडा वह असी यलो हिस्सा से मेद खा सकते है ठीक है अगे आज जाना चिकन फिश आप गल कीती थी कि सानो हाई क्वालिटी प्रोटीन चाहिदा है इन गुड और उन्हों फ्राइ करके नहीं खाना उन्हों बॉ Award करके स्टीम करके यह रोस्ट करके खाना है बदा मकरोर तिल, अलसी, मगज, सारे प्रकार दे पिस्ता सारे प्रकार दे सीड झा सकते है शिर्फ एक कैश्यू ता थोड़ा ध्याज तोड़ा पराईज रखना है न्ямे नम पाग वी तो ती ग्राम नट सीड सानू अलसी चिया सीड संफलावर सीड सारे याना मिक्स सानू रुजाना खाना चाहिए क्योंकि यसी कोल ड्रिंक बगारा बेलकुल नहीं पी सकते सारे लिड्रिंक्स ऑफिचे बेस्ट उपशन की है काली चाह ग्रीन टी ते काली कोफी ये सारे लिगेंट नहीं her क्यूंकि ये ग्रीन टी नहीं ब्लयक कोफी एंटी ऑक्सिडेंट शुन्स तो फिनोल से दिच ने ब्लैक पीच भी कुछ मातरा दे विच एंटी ऑक्सीडन्ट सुन देने पर जिद्दा ही असी इना ब्लैक टी या कॉफी देविच दुद्ध पादन नेया कुदी क्वाल्टी ख्राब हो ज़न दिया तो बाँत कदी होया कि उसी चाह दे विचे दुद्ध पाके पियो और पर मैशा ही चाह कारीनी चाहिए या म्रीन चाहिए या म्रीन पिनी चाहिए अंगर कीसी नैशा स्यंदने एक इस आम रख नाखना है अगर किसी कॉछ ए पीपी दृते आता तो थे में utmen शीर आइंσι नो यह सारे सप्लीमेंट्स तो आपने एक काउंटर में जा रहे हैं लेकिन मेरी एक रिक्वेस्ट या तो आनू सारे आनू वैसे चैनल दे डिस्क्रिप्शन दे विच भी एक डिस्कलेमर देता हो या कि कोई भी चीज शुरू करने तो पहले प्लीस अपने एक प्रैक्टिशनर दिनाल जरूर सलाग करो या फिर इरुडाइड निट्रीशन तो आड़ा कंवल दीव सिंग ओजला तो आड़ा अपना पर्सनल डाइटीशन हमेशा तो आड़ी सेवाज हाजे रहा तो सी मेरे नाल भी इंस्टाग्राम ते फेस्बुक ते या मेरे नंबर ते या कोई परकार दियां कोई दवाईयां चाल रही या ने तहां वेरी इंपोर्टेंट आपके अपने जनरल प्रक्टीशनर नों कंसल्ट कीते बिना कोई भी सप्लीमेंट शुरू ना करें ते इदे विच आजन दे याजी साथे डेंडलीयन रूट टी एभी एक डेंडलीयन द पाउटर मिल दा तुसी बड़े राम ना अपने लोकल स्टोर तो यहां ऑनलाइन बाय कर सकते हैं ओमेगा-3 हाई-पोटेंसी फिश ओयल कैप्सूल जड़े ने यहां अगर तुसी वेजिटेरियन हो ते अलसी दे तेल दे कैप्सूल यहां स्पिरलीन दे ओमेगा-3 सोजिश ही अनुट कर दीआने साथे लिवर नो जल्दी Buddhोने अा लिवर एक मात्र ऐसा साथा स्रीर या ओर्गन हुजड़ा पूरी तरह नह डर्रिकावर हो सकता है से उन्नों क्यों ना करिगे क्यों लाकरी कोलीन वाईटमीन डेवील देव्च होद आया यह ऑ़ी साथे बि लिवर दी रिकवरी ली बहुत अच्छा है बर्बेरिन एंड क्युकरमिन यानिके हल्दी ते बर्बेरिन ए पाउडर फॉर्म चीवी तानू मेल जन देने तो नू कैप्सुल फॉर्म चीज़ां वेरी हाई इन एंटी ऑक्सिदेंट हाई ली एंटी इंफ्लमेटरी सोजिश् सिर्फ इना चीज़ां दे लिवर दे पॉजिटिव एफेक्ट बलके बाकी होर वी ओर्गन दे उपर तो आड़ा पॉजिटिव एफेक्ट इना सप्लीमेंट्स दा पाउगा सो दोस्तो एसी फैटी लिवर डिजीज दी पूरी कहानी कि में इसाड़े लाइफस्टाइल दे करके साड़ी जिंदगी लेविच आउदाया साड़िया बिमारिया नू बदाया पर्मनेंटली सानू लिवर डेमेज वाले पासे नू तोर दाया लेकिन अच्छी डाइट इ मेरा काम सी तो आनू जानकारी देना सो मैठ दे देता उनू फॉलो करना उनू मनना उनू अपनी जिंदगी देविच अपलाई करना काम तो आड़ आया अगर तो आनू लगदाया कि इस वीडियो दे नाल तो आनू help मिली है ता प्लीज चैनल नो अगे शेर करो वीडियो न लेकिन मैं एक वर फिर बेंती कर देया जो इस वीडियो देविच जानकारी आपन दित्ती है तो आनू एही जानकारी तो आनू मैं बात देविच भी प्रवाइड करनी है तो सारा कुछ जो भी मेरी practical ते theoretical knowledge सी गी जिन्ही मेरी जानकारी सी मैं सारी ही इस वीडियो प्रेजे देखोंगे के किन्ने लोका नू फैटी लिवर दी प्रॉबलम है तो सी हरान रह जाओंगे के इनना कॉमन है तो अगर तुआ नू इस वीडियो तो फाइदा मिले आया तो तो आड़ा फर्ज बन दाया के इस वीडियो नू अग्गे होर लोका दे नालगी शेर करना जिना अनू फैटी लिवर दी प्रॉबलम है मैं उमीद कर दाया के वीडियो दा टांग प्रेजेंटेशन दा तरीका ते समझा उन दी बोली साथ दी पाशा तो आनू बदिया लगी होएगी एस से तरह दा होर कंटेक्ट देखन वास्ते चैनल देनाल जोडे रो आपा तो आनू म पेड़ांगे अगली बार उदो तक रखो अपना ख्याल टेक केर